Hello students, welcome to GuruPhy. इस lecture में हम डिस्कस करेंगे chapter 2 की exercise का twenty fifth question. Obtain the equivalent capacitance of the network shown in figure. So जो नेटवर्क है इसमें चार कैपेसिटर लगे हुए हैं, C one, C two, C three, C four. इसका इक्विवेलेंट capacitance बताना है हमें। सो, जो सी टू और सी थ्री है वो दोनों किसमें है, सीरीज में। सो सी टू और C three are in series. So इनका इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, one upon C two plus one upon C three, one upon two hundred plus one upon two hundred, ये हो जाएगा two upon two hundred. So C आ जाएगा हंड्रेड माइक्रो पिको फैराड। अब इसको हम डायरेक्ट भी कर सकते थे, जब दो कैपेसिटर आइडेंटिकल हो सीरीज में कनेक्ट हो तो इक्विवेलेंट capacitance क्या होता है, हाफ, तो 200 का हाफ 100, तो डायरेक्ट भी कर सकते थे। अब सी वन और सी टू सी थ्री का जो इक्विवेलेंट होगा वो किसमें होगा, parallel. C one and C will be in parallel. देख लो जरा कैसे, ये सी वन है और सी टू सी थ्री का ये सी, इन दोनों की जगह लगा देंगे हम, और ये है सी फोर। ठीक है जी, तो सी वन और सी क्या है, पैरेलल। सो इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, C one plus C, so C one plus C कितना हो जाएगा, सी वन कितना है हंड्रेड और सी भी हंड्रेड, सो हो गया टू हंड्रेड पिको फैराड। अब जो सी वन और सी का इक्विवेलेंट आएगा वो सी फोर के साथ क्या होगा, सीरीज में, which will be in series with C four. So equivalent capacitance one upon C four plus one upon जो ये आया two hundred, so one upon hundred plus one upon two hundred. So इसको सोल्व करने से इक्विवेलेंट capacitance आ जाएगा हमारा दो सौ बटे तीन pico farad. Now for a 300 volt supply determine the charge and voltage across each capacitor. So हमें हर एक कैपेसिटर पर charge बताना है और उनके अक्रॉस वोल्टेज कितनी है ये बताना है। अगर कितनी सप्लाई कनेक्ट की हमने 300 वोल्ट की, सो 300 वोल्ट की बैटरी लगा दी, सो कुछ charge फ्लो करेगा, सपोज मैंने मान लिया क्यू। अब ये टोटल charge है, अब यहाँ पर दो रास्ते हैं, कुछ charge इधर जाएगा और कुछ charge इधर जाएगा। अब जो charge इधर जाएगा वो इस कैपेसिटर पर भी होगा और इस कैपेसिटर पर भी होगा, क्योंकि दोनों कैपेसिटर सीरीज में है, इसलिए जितना charge इस पर होगा उतना ही charge इस पर। सो जो charge जाएगा उतना ही इस पर होगा और उतना ही इस पर होगा। अब क्योंकि C2 और C3 का जो इक्विवेलेंट है वो कितना है, हंड्रेड पिको फैराड, और इधर भी हंड्रेड पिको फैराड है। सो दोनों capacitance सेम है। सो जो charge आएगा उसका हाफ इधर चला जाएगा और हाफ चला जाएगा इधर। सो C1 पर charge कितना होगा, टोटल का हाफ, और C2 C3 पर भी charge कितना होगा, टोटल का हाफ। तो C4 पर charge कितना हो जाएगा, ये Q बाई टू इधर से आएगा और Q बाई टू इधर से आएगा, तो जुड़ के कितना हो जाएगा Q। सो C4 पर charge होगा टोटल Q। सो इधर charge चला जाएगा Q बाई टू इधर charge क्यू बाई टू, फिर जुड़ के Q by two, Q by two जुड़ के कितना हो जाएगा? क्यू। सो हमें केवल क्यू कैलकुलेट करना है। क्यू का मतलब क्या है? Total charge. So total charge Q equal to total capacitance system की into total voltage. Total capacitance कितनी आई? दो सौ बटे तीन पिको फैरड। पिको मतलब ten to the power minus twelve into voltage कितनी लगाई? तीन सौ वोल्ट। सो कितना आ जाएगा ये? तीन से तीन cancel, so two into ten to the power minus eight coulomb. Okay, अब तो जो क्यू charge है वो निकल गया हमारा। अब उसका आधा किस पर होगा? सौ पर, और उसका आधा इन सी टू और सी थ्री पर होगा। So charge on C one Q one Q by two equal to ten to the power minus eight coulomb, और इतना ही charge होगा सी टू सी थ्री पर। Charge on C two and C three will be same. क्यों? क्योंकि ये सीरीज कॉम्बिनेशन में है। एंड कितना होगा? Q by two ten to the power minus eight coulomb. मतलब क्यू टू भी ten to the power minus eight coulomb और क्यू थ्री भी ten to the power minus eight coulomb. अब बात आई क्यू फोर की, इधर से क्यू बाई टू, इधर से Q by two, so total charge उठ गया कितना? Q. So charge on C four Q four कितना है? Total charge two into ten to the power minus eight coulomb. अब charge तो आ गया सभी कैपेसिटर पर, अब हमें बतानी है वोल्टेज। तो जो C one C two C three है इन पर charge क्या है? सेम, लेकिन capacitance अलग अलग है इसलिए वोल्टेज अलग अलग होगा। सो अगर मैं वी वन निकालना चाहूं, वी वन कितना? Q one upon C one. Charge कितना Q one? Ten to the power minus eight, और capacitance कितनी C one? Hundred pico farad. So hundred into ten to the power minus twelve, तो कितना हो जाएगा ये? हंड्रेड वोल्ट। सो अब इससे हम सारे आंसर बता सकते हैं, जरा चेक करेंगे। सो ये वोल्टेज आ गई हंड्रेड वोल्ट, तो जो सी है उसके अक्रॉस भी कितना वोल्टेज? हंड्रेड वोल्ट। तो सी टू और सी थ्री के अक्रॉस हंड्रेड वोल्ट है, तो पचास इधर होगा और पचास इधर होगा। जरा चेक कर लेते हैं इसको सोल्व करके भी। So V two Q two upon C two, Q two कितना? टेन की पावर माइनस एट ही है, अपॉन सी टू क्या है? दो सौ पिको फैराड, तो two hundred into ten to the power minus twelve. So ये आ जाएगा वही हंड्रेड बाई टू, पचास वोल्ट आ गया। क्योंकि टोटल वोल्टेज पैरेलल में क्या रहता है? सेम, तो ये हंड्रेड वोल्ट है तो इधर भी हंड्रेड वोल्ट, तो पचास इधर और पचास इधर। सो वी थ्री भी कितना हो जाएगा? पचास वोल्ट। अब जरा इसका भी देख लेते हैं, इधर हंड्रेड वोल्ट, ये भी हंड्रेड, और टोटल वोल्टेज है तीन सौ, तो हंड्रेड तो यहाँ रह गया, तो सी फोर के अक्रॉस कितना आना चाहिए? दो सौ वोल्ट। जरा चेक कर लेते हैं, V four equal to Q four upon C four. Q four क्या है? Total charge two into ten to the power minus eight, और सी फोर क्या है? capacitance कितनी है C four? Hundred pico farad, hundred into ten to the power minus twelve. So ये आ जाएगा two into ten to the power two, दो सौ वोल्ट।